तो दोस्तों, आपका Filmi Cheenti चैनल पर स्वागत है और आज मैं एक्सप्लेन करने वाला हूं 2023 में आई Movie हीरोपन Ganpath को। इस फिल्म का वीएफएक्स, इस फिल्म का स्टोरी इतना ज़्यादा अच्छा है कि मैं इसे एक्सप्लेन करने से खुद को रोक नहीं पाया। तो अब आप लोग भी इस कहानी को सुनिए, इस फिल्म की कहानी को सुनिए और बताइए कितनी अच्छी है ये। तो Movie की शुरुआत में हमें बताया जाता है कि एक महाजंग में पूरी धरती लगभग तबाह हो गई, जहां थोड़ा बहुत जीवन जीने की जगह थी सब वहां आकर रहने लगे। जो अमीर लोग बचे थे उन्होंने अपनी अमीरी का फायदा उठाते हुए एक शहर बसा लिया सिल्वर सिटी, और जो गरीब रह गए उन्हें दीवार के उस पार फेंक दिया सड़ने के लिए। अमीर खूब पैसे वाले थे तो मस्त अय्याशी की जिंदगी काट रहे थे और गरीब लोगों को अपना गुलाम बना के उनसे अपने छोटे मोटे काम कराते थे। गरीबों को खाना पीना नसीब होता नहीं था तो छीना छपटी के चक्कर में वो आपस में ही लड़ कट के मरे जा रहे थे। तभी दलापति नाम के एक दद्दू टाइप आदमी एक रिंग बनाते हैं, ये सोच के कि जिसको लड़ना है सब इसके अंदर लड़ेंगे और फिर ऐसे ही करके इस रिंग से एक योद्धा बनकर कोई बाहर निकलेगा जो हम सबको एक राह दिखाएगा और हमारे ऊपर हो रहे अत्याचारों से मुक्ति दिलाएगा। अमीरों के मेन लीडर दालिनी को इस खेल की भनक लग जाती है तो वो अपने चेले जॉन को गरीबों की बस्ती में भेजकर इस खेल पर कब्जा करवा लेता है। दलपति ने एक भविष्यवाणी की थी कि जब दुख दर्द सीमा पार हो जाएंगे तब Ganpath नाम का एक योद्धा आएगा और सब कुछ सही कर देगा। तो सबको उस योद्धा के आने का इंतजार था। अब इसके बाद सीधा हमें दिखाया जाता है अमीरों के शहर में रहने वाले एक लड़के गुड्डू को, जो कि जॉन के साथ काम करता था। गुड्डू जॉन के लिए गरीबों की बस्ती से बढ़िया फाइटर चुन के लाता था और फिर उन्हें सिल्वर सिटी में लड़वाता था। एक दिन जॉन गुड्डू को उसकी माशूका के साथ गुलू गुलू करते देख लेता है तो वो गुड्डू को जिंदा जमीन में गड़वा देता है, लेकिन गुड्डू की खुशकिस्मती की बारिश हो जाती है और फिर वो बाहर निकल आता है। गुड्डू का दोस्त कैजाद गुड्डू को जिंदा देख के कहता है कि दलपति सही था, तू ही Ganpath है, तुम यहाँ रहोगे तो जॉन तुम्हें छोड़ेगा नहीं, इसलिए तुम गरीबों की बस्ती के पार जाओ, वहां तुम्हें शिवा मिलेगा, उससे कहना Ganpath आला, वही तुम्हारी मदद कर सकता है। दरअसल जॉन को कोई बच्चा नहीं हो रहा था तो कैजाद ने उसे एक लड़का लाकर सौंपा था जो कि बड़ा होकर गुड्डू बना। गुड्डू को ज्यादा कुछ समझ नहीं आता, पर वो पहुंच जाता है उस जगह जहां शिवा मिल सकता था। उसे भूख लगी थी तो कुछ खाने रुक जाता है, लेकिन पैसे नहीं थे तो वो लोग उसे पीटना शुरू कर देते हैं। उसे बचाने आती है जस्सी नाम की लड़की, क्योंकि उसे पता चला था कि वो लड़का शिवा की तलाश में है और वो शिवा को जानती थी। उसे बचाकर वो शिवा के पास ले जाती है, जो कि देख नहीं सकते थे लेकिन मार्शल आर्ट्स सिखाने का काम करते थे। गुड्डू ने बताता है कि उसे कैजाद ने भेजा है और बोला है कि आपको बोलूं Ganpath आला। ये सुनकर जस्सी और शिवा थोड़ा खुश भी होते हैं और थोड़ा शौक भी लगता है कि क्या यही है वो Ganpath जो हमारा योद्धा बनेगा।
शिवा उसे दलपति की पूरी कहानी बताता है जो मैंने आपको शुरू में सुनाई, और यहाँ पता चलता है कि वो गुड्डू के दादाजी थे। उन लोगों ने सोचा था कि हमारा योद्धा बहादुर होगा, शक्तिशाली होगा, लेकिन वो तो आवारागर्दी करने वाला लड़का निकला। पर योद्धा बनाना तो इसी को था, तो शिवा उसकी ट्रेनिंग कराना शुरू कर देते हैं। पर उसका मन तो जस्सी पर अटका था, तो वो उसी के आगे पीछे नाचते रहता था। गणपत उसके लिए गाना गा के ऊट पटांग हरकतें करके उसे लुभाना शुरू कर देता है और गजब की बात यह कि जस्सी उसे हल्का हल्का पसंद भी करने लग जाती है। जस्सी की जिंदगी में बस एक दिक्कत यही थी कि उसकी माँ सिल्वर सिटी गई थी, फिर वापस ही नहीं आई, तो वो इंतजार कर रही थी उनके आने का। अब एक दिन दोनों लोग कहीं जा रहे थे तो तबाही नाम का एक आदमी जस्सी को उठा ले जाता है। गुड्डू शिवा से मदद मांगता है तो वो कहता है कि जाओ खुद ही बचाओ उसे। गुड्डू पहुंच जाता है उसके अड्डे पर, तो वहां भी फाइटिंग वाला सीन था, तो गुड्डू वहां लड़ाई करता है पर मुंह तोड़वा के वापस आ जाता है। शिवा फिर से पिछली कहानी बताना शुरू करता है कि सबका मानना था कि दलपति का बेटा योद्धा बनेगा, पर तभी दलपति के जाने का समय आ गया। उन्होंने मरने से पहले अपने बेटे से कहा कि तुम्हारी पत्नी मीरा के पेट में जो बच्चा है वही योद्धा बनेगा। उनके जाने के बाद फिर वहां जॉन आ गया और उसने तुम्हारी माँ को मार डाला और हमारे खेल को जुए में बदल दिया और फिर हमारे आजादी के सिपाही बन गए सिल्वर सिटी के गुलाम। गुड्डू सोचता है कि अगर सबकी उम्मीदें उसी से हैं तो वो अब उनकी उम्मीदों पर खरा उतरेगा और बनेगा योद्धा। जस्सी को बचाने और गरीबों को आजाद कराने के लिए वो अब मन लगाकर हर दिन अभ्यास करना शुरू कर देता है। लगातार परिश्रम करते रहने पर आखिरकार वो दिन आ ही जाता है जब वो इतना काबिल हो गया था कि तबाही के यहाँ जाकर सबको धूल चटा सके। वो वहां जाता है और जैसा कि हम सभी जानते हैं वहां लड़कर जीतते हुए वो साबित कर देता है कि वही है असली योद्धा गणपत। यहाँ खुलासा होता है कि जस्सी का ये सब प्लान था। उसे पता था कि किसी और के लिए तो नहीं पर उसके लिए गणपत कुछ भी करेगा, तो वो जानबूझ के किडनैप हुई ताकि उसके चक्कर में गुड्डू गणपत बने, और ठीक वैसा ही हुआ। यहाँ एक और राज की बात सामने आती है कि शिवा ही गणपत के पिता हैं, पर उन्होंने अब तक ये बात उसे नहीं बताई है। सब बढ़िया खुशियां मना रहे थे कि गणपत आ चुका है, पर तभी वहां जॉन आ जाता है। सबको लगता है कि अब गणपत जॉन को मजा चखाएगा, पर वो तो उसी के साथ निकल लेता है। वहां सबका मुंह खुला का खुला रह जाता है सदमे के मारे। कितना महीना इसको हम सिखाए, इतना कराटे कराए, इतना जूडो कराए, इतना मार्शल आर्ट्स बताए, और इस साला बुड़बक उसके साथ निकल लिया, गधा कहीं का।
गुड्डू बहुत बड़ा गेम खेल गया। उसने सब कुछ वहां से सीखा और बढ़िया फाइटर बनकर जॉन से हाथ मिला लिया। अभी तक वो फाइटर्स खोजता था, पर अब वो खुद ही फाइटर बन के जॉन की तरफ से लड़ने की बात करता है। तो जॉन ये डील डन कर देता है, क्योंकि उसे पता था कि वो बढ़िया फाइटर बन चुका है, बढ़िया लोगों से सीख के आया है। जस्सी बेचारी वहां धोखा खाए आशिक की तरह दुखियारी आत्मा बनकर उसकी यादों में खोई हुई थी। जस्सी सोचती है कि अगर वो गुड्डू को ये बता दे कि शिवा ही उसके पिता हैं तो शायद उसकी आंखें खुल जाएं। वो गुड्डू को बताने तो जाती है, पर गुड्डू उसकी सुने बिना उसे बंदी बना लेता है। अब जॉन की तरफ से गुड्डू फाइट करना शुरू करता है तो वो कई सारी फाइट जीतता है, जिससे कि जॉन और दालिनी को उस पर भरोसा हो जाता है कि वो काफी बढ़िया फाइटर बन चुका है। गुड्डू जस्सी से मिलने जाता है और थोड़ी बहुत नोक झोंक होने के बाद उसे आजाद कर देता है। गुड्डू जॉन और दालिनी के असिस्टेंट शाइना से कहता है कि फाइनल मैच में मार्केट खोल दो और गरीबों को सिल्वर सिटी वालों के साथ सट्टा लगाने दो। वो मुझ पर उम्मीद करके अपना सब कुछ लगा देंगे और मैं फाइट हार जाऊंगा और फिर वो पूरी तरह से कंगाल हो जाएंगे। दालिनी को पैसों का फायदा तो होगा ही, साथ में गरीब लोग भी मारे जाएंगे, यानी कि एक तीर से दो निशाने। आपको पता है कि आगे क्या होगा, पर मेरा कर्तव्य है पूरी कहानी सुनाना, तो अपना काम मैं पूरी लगन के साथ करूंगा। घबराइए मत, मैं आपके साथ हूँ। फाइनल मैच का दिन आता है और सब गरीब लोग अपना बचा कुचा सब लगा देते हैं गुड्डू पर, इस उम्मीद में कि वो जीतेगा ही जीतेगा और वो थोड़ा अमीर हो जाएंगे। गुड्डू शुरू में तो मस्त खेलता है कि सबको लगे कि वही जीतेगा, लेकिन डील हुई थी हारने की, तो वो दो चार घूंसे खा के नीचे गिर जाता है। सब गरीब लोग सोचते हैं कि हो गया कल्याण और चल देते हैं अपने अपने गरीबी की गहराई में अपना रोना रोने। पर तभी गुड्डू उठ खड़ा होता है और सामने वाले की सुताई करना शुरू कर देता है। जॉन बौराने लगता है कि अब इसको क्या हो गया, काहे लड़ रहा है ये। गुड्डू दूसरे फाइटर को मार मार के उसको चांद तारे दिखा देता है और जॉन भैया बेचारे अफसोस मनाते रह जाते हैं कि सारा पैसा गया, सब खत्म, टाटा बाय बाय। उधर गुड्डू जोर से चिल्लाता है गणपत आला, जो कि इशारा था कि वो गरीबों के साथ ही है, और फिर सब गणपत गणपत चिल्लाने लग जाते हैं। जैसा कि आप समझ ही गए होंगे कि ये सब गुड्डू का प्लान था कि वो एकदम बुरा आदमी बनकर जॉन से मिल जाएगा, उनका भरोसा जीतेगा और फिर यही सब करके वो खुलासा करेगा कि वो तो हमेशा से गरीबों के ही साथ था और दालिनी और जॉन को उल्लू बना रहा था। राइटर डायरेक्टर के हिसाब से गणपत जोश से भरी स्पीच देता है गरीबों की तरफ से अमीरों को, जो कि बिल्कुल ही फुस होती है हमारे लिए। यहाँ एक और खुलासा होता है कि गणपत जब शिवा के पास सब कुछ सीख रहा था तो उसे पता चल चुका था कि शिवा ही उसके पिता हैं, पर उसने किसी को नहीं बताया। ये उनके लिए था जो बोलते हैं कि मैं बहुत स्लो बोलता हूँ, तो ठीक है, अब इतना ठीक है ना। मतलब पिता बेटे को नहीं, बेटा पिता को नहीं बता रहा था।
मिसकम्युनिकेशन बहुत था, या फिर सब बन के दिखा रहे थे, नेता बन रहे थे कि हम नहीं बताएंगे, खुद ही जाने। अब गणपत के सामने दालिनी आता है, जो कि कोई इंसान नहीं बल्कि एआई सिस्टम सा था, जो कि हूबहू गणपत की तरह ही दिख रहा था। गणपत और दालिनी में बातों की लड़ाई होती है कि मैं तुझे ये कर दूंगा, वो कर दूंगा, फलाना धमकाना, और फिर इसी के साथ मूवी यहीं पर खत्म हो जाती है फाइनली। तो दोस्तों ये बहुत ही अच्छी फिल्म थी, बहुत ही बढ़िया फिल्म थी, जिससे हमें सीखने मिला कि हमें किस तरह की मूवीज नहीं देखनी चाहिए, बिल्कुल ही अवॉइड करनी चाहिए और बच्चों को खासकर इनसे दूर रखना चाहिए ताकि उन पर गलत असर ना पड़े। इस फिल्म का मेन कॉन्सेप्ट है गरीबों को न्याय दिलाना है, गरीबों को आजाद करना है। अगर मैं इस फिल्म की टिकट किसी गरीब को दूं और कहूं कि तुम्हारे बारे में देखो कितनी अच्छी अच्छी बातें कही गई हैं, कितना कुछ दिखाया गया है, जाओ इस फिल्म को देख कर आओ, तो वो पंद्रह मिनट बाद बाहर आएगा और पंद्रह गालियां देगा मुझे और कहेगा कि जितना गरीब इसमें दिखाया गया है उतने तो हम हैं भी नहीं। दुख दर्द दिखने के बजाय उसे ये फिल्म एक गाली जैसी लगेगी कि साला गरीबों के नाम पर क्या बवासीर बनाया जा रहा है। इस पिक्चर को बनाने में तीन साल लग गए और पैसे लगे दो सौ करोड़ रुपए। भाई अब तो मुझे सच में लगने लगा है कि जो ऐसी फिल्में बनाते हैं वो अपना काला धन सफेद करने के लिए बनाते हैं, क्योंकि कोई भी सेंस नहीं समझ में आ रहा था इस फिल्म को बनाने का कि एम क्या है, क्या बताना चाहती है, क्या दिखाना चाहती है। जो भी इसमें शामिल हैं काम करने वाले, उनका मन ही नहीं था इस फिल्म को बनाने का। इतना वाहियात, इतना घटिया, इतना सड़ा हुआ वीएफएक्स मैंने आज तक नहीं देखा। आदि पुरुष के लिए तो मेरी इज्जत एकदम बढ़ गई है भाई साहब, क्योंकि इसका वीएफएक्स इतना बेकार है कि उसका वीएफएक्स इसके सामने लाख गुना अच्छा लगता है। फिल्म में इतना बढ़िया काम किया गया है कि ब्लू स्क्रीन ग्रीन स्क्रीन हटाना जरूरी ही नहीं समझा। अभी यहाँ आपको बैकग्राउंड दिखेगा, लेकिन क्लोजअप शॉट में ग्रीन स्क्रीन लगी पड़ी है, उसे हटाया ही नहीं। यहाँ पर ब्लू स्क्रीन लगी पड़ी है, पीछे बैकग्राउंड ही नहीं लगाया, और यहाँ पर ग्रीन स्क्रीन। जब कैरेक्टर को सामने इस एंगल से दिखा रहे हैं तो पीछे बड़ी बड़ी बिल्डिंगें दिख रही हैं, जैसा कि आप फोटो में देख पा रहे होंगे अभी। और जब कैरेक्टर को इस एंगल से दिखा रहे हैं तो वही बिल्डिंगें जो पीछे हैं वो नीचे दिखाई दे रही हैं। ऐसा कैसे भाई? सेंसलेस सीन इतने ज्यादा भरे पड़े हैं कि उसकी कोई सीमा नहीं। कैजाद ने गरीबों के यहाँ से बच्चा चुराकर जॉन को दिया, क्यों? क्या अमीरों के यहाँ बच्चे पैदा होने बंद हो गए हैं क्या? क्या वहां से गोद नहीं लिया जा सकता था? 2070 की कहानी है तो इतना एडवांस कार्टूनिस्ट सिटी बनाने के बाद भी बच्चे होने का समाधान नहीं निकल पाया क्या? तो लानत है ऐसी एडवांस सिटी का होना। बच्चा बड़ा हो गया लेकिन बाप उसी उम्र का है। कौन सी जन्म घुट्टी पी ली थी उसने कि वो बूढ़ा ही नहीं हुआ। गुड्डू बचपन से ही सिल्वर सिटी में पला बड़ा अमीरों के बीच, तो वो मुंबई वाली टपोरी भाषा क्यों बोलता है इसका भी कोई सेंस समझ नहीं आया। गुड्डू की एकदम सिक्स पैक वाली बॉडी थी, लेकिन जब शिवा उसे प्रैक्टिस करा रहे थे तो वो पुशअप्स ही नहीं मार पा रहा था। चलो माना कि ये दिखाना था कि वो एकदम नौसिखिया है, पर उसका शरीर भी तो नौसिखिया वाला दिखना चाहिए था ना। उसे सिक्स पैक वाला क्यों दिखाया फिर? सिक्स पैक बने हैं तो इसका मतलब उसने मेहनत की होगी तभी तो बने हैं ना।
तो इतना लल्लू क्यों दिखाया फिर? ट्रांसफॉर्मेशन दिखाना ही था तो पहले उसे थोड़ा दिखाते कि उसके पास कुछ नहीं है, तभी तो लगता कि हाँ नहीं आता उसे कुछ भी। पहले उसे एकदम बढ़िया सिक्स पैक वाला, एकदम बॉडी बिल्डर वाला, मांस मसल वाला लड़का दिखा दिया और फिर ये दिखाया कि उससे पुशअप भी नहीं मारे जा रहे, तो ये चीज भी बिल्कुल सेंसलेस थी। दलापति को दिखाया गया कि एकदम नए खेल का आविष्कार किया उन्होंने, तो भाई इसमें नया क्या था? कुछ नया तो था ही नहीं। गरीब बेचारा भूखा प्यासा मरा जा रहा है और ये भाई साहब आते हैं कि चलो कुश्ती लड़ो और योद्धा बनो। खाने पीने के लाले पड़े हैं तो कुश्ती लड़ने की ताकत आ कहां से रही थी? मूवी के अंदर इतना गरीब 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 बोला गया है कि लग रहा था कि मैं कोई थर्ड क्लास फेसबुक वीडियो देख रहा हूं, जिनके कुछ इस तरह के टाइटल होते हैं कि अमीर मालिक ने गरीब नौकर को किया बेइज्जत, गरीब रिक्शा वाला बना अंबानी का चेला, गरीब ने सिखाया अमीरों को सबक। ऐसे ही वाले जो टाइटल होते हैं ना, उस तरह का ये फेसबुक वीडियो लग रहा था मुझे तो। डायलॉग्स ना जाने कहां कहां से चेपे गए हैं, मूवी के सीन्स ना जाने कितनी मूवीज से उठाए गए हैं। एक्टिंग की बात करें तो जैसी फिल्म थी सबने वैसा ही काम किया है, एकदम बेकार। टाइगर को अब थोड़ा आराम की जरूरत है, उन्हें अब सोचना पड़ेगा कि हर फिल्म में एक तरह का सब दिखा के काम नहीं चलेगा। एक बार उड़ के किक मारी तो लोगों ने ताली बजा दी, पर बार बार लगातार वही करोगे तो लोगों की वही ताली गाली में बदल जाएगी। कीर्ति सनन को पता नहीं क्या हो गया है, अब एकदम बेकार बेकार मूवी ही चूज कर रही हैं। सेम एक्सप्रेशन के साथ हर मूवी में नजर आ रही हैं, जो कि अब देखने का मन नहीं करता। इतने बड़े दिग्गज कलाकार बिग बी को लेकर भी मूवी बनाने वाले कुछ उखाड़ नहीं पाए। बाकी जो कलाकार हैं वो भी क्या करते, काम करने को मिल रहा है तो कर लिया, भले मूवी कैसी भी हो, पैसा तो मिल रहा है ना। साउथ की तरफ से हमें लाइगर मिली थी और बॉलीवुड वालों ने उसका जवाब देते हुए इस फिल्म को बना दिया। कमाल की बात यह है कि इसका सेकंड पार्ट भी आएगा। अब जिस हिसाब से ये मूवी जा रही है, फ्लॉप जा रही है वैसे तो, तो क्या प्रोड्यूसर इसमें पैसा लगाएगा? क्या कोई भी इसमें पैसा लगाएगा? मुझे तो नहीं लगता। बाकी काला धन तो इसमें सफ़ेद हो ही गया होगा अभी तक तो पता नहीं। ऐसे तो मुझे बहुत बुरा लगता है कि मैं नई मूवीज़ को एक्सप्लेन कर देता हूँ, बहुत नुकसान होता होगा उनका, पर इस मूवी को एक्सप्लेन करके मुझे बिल्कुल भी बुरा नहीं लग रहा। मैं तो यही चाहूँगा कि ये कोई मूवी देखे ही ना और सब एक्सप्लेनेशन देख के इसकी कहानी जान लें और ये मूवी चले ही ना, सुपर फ्लॉप हो जाए, ताकि आगे कोई ऐसी मूवी बने ही ना। अब कोई फालतू मूवी की एक्सप्लेनेशन नहीं आएगी, अब बस अच्छी मूवीज़ की ही एक्सप्लेनेशन आएंगी। और जाने से पहले मैं आपको यही कहना चाहूँगा कि अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो please please like share subscribe करके ज़रूर जाएं। लाइक शेयर तो आप कर देंगे मुझे पता है, पर कमेंट करके भी जाइएगा ताकि मुझे पता चले कि आपको वीडियो कैसा लगा। जो नए लोग आए हैं वो भाई साहब आते जाएं, अंदर आते जाएं, सब्सक्राइब करके इस चैनल को आगे बढ़ाते जाएं और ऐसे ही वीडियोस आपको देखने मिलती रहेंगी अगर आप सब्सक्राइब कर लेते हैं तो। और जो लोग मुझसे कुछ बात करना चाहते हैं, कुछ पूछना चाहते हैं, कुछ जानना चाहते हैं, वो मुझे इंस्टाग्राम पर मैसेज कर सकते हैं। उसका हैंडल आपको यहाँ पे दिख रहा होगा, वहाँ पे जाइए और फॉलो कर लीजिए। बाकी मिलते हैं अब अगली वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय और नमस्ते।
ओह शिट, इस मूवी को मैंने तीन बार देखा। पहले मूवी देखी, फिर उसके बाद एक्सप्लेनेशन मतलब स्क्रिप्ट लिखने के लिए उसको देखा फिर से, और फिर उसके बाद स्क्रीनशॉट लेने के लिए फिर से देखा है। तीन बार मूवी को देखा है। मैं परेशान हो चुका हूँ, मुझे कुछ अच्छा देखना पड़ेगा। Bye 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 bye.